असलाम लेकूम हैलो फ्रेंस आज हम आपके लिए हरा धन्या आलू यानि आलू कचलू की रेसिप्टी लेकर आए हैं अगर आप हमारे स्टाइल से बनाइंगे तो आपको बहुत है अच्छा लगेगा आपने इपने स्टाइल में बनाया होगा लेकिन आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको बहुत टेस्टी लगेगा तो चलिए आज हम आपको बता देते हैं इसे कैसे बनाते हैं तो देखिए हमने यहाँ पर पहले से आलो को बॉइल कर लिया है और इसे अच्छे से पील भी कर लिया है हम यहाँ पर बेबी पुटर्टोस यूज़ कर रहे हैं आप चाहे तो नॉर्मली यूज़ कर सकती है हींग, 1.5 टीज़पून जीरा, अजरग 1 चोटा सा तुकड़ा, 10-12 हारी मिल्च, हारी धनिया और 8-10 गारलिक हमने इसे भी अच्छे से पील कर लिया है और एक नीमबू तो सबसे पहले हम इन सबको अच्छे से मिक्सी में पीस लेंगे एक चतनी की फॉर्म में हमें पीसना है तो देखें चतनी हमारी अब रेड़ी है अब हमने दूसरे साइड पैन में 1 टेबल स्कून रिफाइन ओयल डाला है अब हम इसमें जीरा एड़ कर देंगे जीरा अब अच्छे से सौते हो चुका है अब हम इसमें बेबी पोटाटोस डाल देंगे हम इसे फ्राइ कर लेंगे हम मीडियम प्लेम पे ही फ्राइ करेंगे एक बार आप इस तरीके से बना के देखिए बहुत ही मज़ा आएगा आपको खाने में अब आलो हमारे बहुत अच्छे से फ्राइ हो चुके हैं अब हम इसी स्टेट पे वन पिंच हींग कर देंगे हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे काफी अच्छे से यह फ्राइ हो चुके हैं अब हम प्लेम आप कर देंगे प्लेट में हमने इससे निकाल लिया है अब हम चट्मी में वन टीस्पून नमक एट कर देंगे और साथी निम्बू नमक आप टेस्टू अकॉर्डिंग लिजेगा अगर आप निम्बू नहीं याट करना चाहती हैं तो आप किसी भी खटाई यानि आंचूर भी यूज़ कर सकती हैं हमने सारी चट्नी में नमक नहीं मिलाया था हमको थोड़ी जादा लग रही तो हमने थोड़ी निकाल लिया था एक्स्ट्रा चट्नी हमारी एकडम रड़ी हो चुकी है अब हम आलो में मिक्स कर देंगे अच्छे से आप इस तरीके से अबर बना कर देखिए आपको बहुत म अब हमारा अलुकचालू बनकर रड़ी है आप जरूर इसे एक बड़ ट्राइक करें इस इखने में आपको बहुत ही अच्छा लग रहा होगा खाने में भी बहुत यमी लगता है अगर आपको कुछ अच्छा सा खट्टा सा खाने को कुछ मन करें तो आप प्लीज इसे एक अब जरूर प्राइक करें असलामनेकुम थैंक यू